पेरी अपनी कहानी के दरपन बोल रहा है सॉरी एक पिशंट और अरे इंदू तुम ये टैबलिर्स जो तुमने लिखके दी थी न कहीं नहीं मिलते अरफी बाफ होने के नाते मेरी भी तु कुछ तेमेदारी है मगर मैं चलेगी तो आपको छोटे-चोटे भाई बहनों को कौन देखेगा अरफी तुझे भी तो अपना घर बसाना है मुझे तो ऐसी बहु चाहिए के जो सब कुछ भूलकर इस घर में चलिया है दो पंची दो तिन के कभूले दे चले है कहा यह बनाएंगे एक आशिया इससे खुशी का तो इंतिजार था जो कुछ हूँ मैंने किया है इससे दिन के लिए तो क्या है ना दीदी मैं पास हो गया दीदी फस्क्लास फस्त मुझे तो पहली मालूम था रहे भाबी की उंगली में हीरे का छला हीरे का छला होई होई हीरे का छला देखो देखो छले से भाया ने बांधा है पल्ला बांधा है पल्ला अरे अरे बांधा है पल्ला कैसी बाते का रहा है मैं तो शादी में सिर्फ तरी रहा देखते रही रहा तो उसकी देखे जाती है जिसको ख़बर दी गई हो देखो ना कैसे नासम जी की बाते करती है विनो चला गया तो इसमें इसमें दुख होने की क्या बात है वो गया है अपनी तरक्की के लिए तो गया है ना मैं तो भूले गये थे तुम लोग बड़े हो गया ना अपना भना तुरा खुद समझने लगे हो जो राह चुनी तूने चुनी जो राह चुनी तूने उसी राह पे राही चलते जाना रे